नहीं बेकार है, इन में से कोई कलर अच्छी नहीं है, कितने फीके हैं, कोई लाइफ नहीं है इन में, ये कलर कौन पसंद करेगा भला, कोई भी नहीं, कुछ अच्छी कलर होनी चाहिए, जैसे के ब्राइट कलर्स, मुझे ये सब बिलकुल भी नहीं चाहिए, हम पहली बार यंग्स्टर्स के लिए कोई प्रॉडक्ट लाउंच कर रहे हैं, ये बहुत बड़ा कैम्पेन है, तुम लोग मुझे ये दिखाना चाहते थे, मुझे ये नहीं चाहिए, मैं आपको इतने महिनों से ब्रीफ दे रही हूँ, उसके बाद भी मुझे ऐसा रिजल्ट मिला, तुम कैसे इतना बड़ा असाइमेंट टाइम पर पूरा करोगे, बस एक महिना और दे दीजे, एक महिना तो नहीं हमार पास, छड़ो अभी, तो हम एक काम करते हैं, एक कॉंपटिशन और अगनाईज करते हैं, सोशल मीडिया और हमारी वेबसाइट पर अनाउन्स करते हैं, बहुत से यंग और टेलेंटेट डिसाइनर्स कॉंपटिशन में इंट्रेस्टेट होंगी और, हो सकता है हमें उसमें से अपनी फाइल्स भी यहीं छोड़ दो, मैं इन्हें देखकर तुमें कल अच्छे से फीडबैक दे दोगी, ओके, गुड़ बाए एल्चिन ओ सॉरी मैं मीटिंग में थी सिनान बताओ मैं समझ गया, अब फ्री हो? हाँ मैं फ्री हूँ ओके, सुनो मना मत करना, चलो साथ में लंच करने चलते हैं अहाँ ठीक है, चलते हैं सी यू बाए शुक्र है अदा अब अच्छा फील कर रही है, यानि उसने हमें एक्सेप्ट कर लिया है सिनान, चलो किसी दिम बच्चों के साथ डिनर करते हैं, क्या कहते हो? तुम एदा को समझने की कोशिश करो मैं उसे अच्छे से समझ सकती हूं सिनान मेरे खुद की भी एक बेटी है, पर मुझे क्यों लगता है कि तुम एक को बहुत बात को बढ़ा रहा हूं हाँ मैं नहीं चाहता कि वो ऐसा बिहेव करें, पर वो मेरी सुनना ही नहीं चाहती एदा को हुआ क्या है? एदा की बहुत टाइम से थेरेपी चल रही है उसकी मॉम बच्चपन में ही उसे छोड़के चली गए, जिससे वो अब तक उभर नहीं पाई है हम उसे खोश रखने की पूरी कोशिश करते हैं, पर वो बहुत जादा एमोशनल और सेंसिटिफ है मैं उसे और परेशा नहीं करना जाता तुमने इस बारे में मुझे पहले क्यों नहीं बता जानता हूं मुझे इसस पहले बताना चाहिए था मैं सब समझ सकती हो तुम जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूँगी ठीक है, हम एदा को मिलकर समझाएंगे मैं जानता था, तुम मुझे जरूर समझोगी एलचिन मेरे हर अच्छे बुरे वक्त में तुमने मेरा साथ दिया है तुम जानते हो मेरे साथ क्या क्या हुआ है ओक्टे के अलावा मेरा और था ही कौन मैंने भी उसके साथ रहकर जो सहा है वो इतनी असानी से भूल नहीं सकती सिनान पर तुमने मुझे बहुत प्यार दिया है मैं तुम से बहुत प्यार करता हूँ आज से बस तुम यह याद रखो और कुछ नहीं, मैं तुम्हारा हमेशा साथ दोंगा, चाहे कुछ भी हो, हम मिलकर सभी मुश्किलों को पार कर लेंगे मुझे तुम पर पूरा यकीन है